Hello everyone, welcome you all to the Success Gyaan. Guys, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे मैनेजमेंट के बारे में। मैनेजमेंट क्या होती है, चलो उसकी डेफिनेशन देखते हैं। Management is an art of getting things done through and with the people in the formally organise groups. तो management kya hai, जो फॉर्मली ऑर्गेनाइज ग्रुप्स होते हैं, जैसे कि कॉरपोरेट होती हैं, कंपनीज जिनको बोलते हैं कि बड़ी बड़ी जो ऑर्गेनाइजेशंस होती है, उसके अंदर एक प्रॉपर सिस्टम मेंटेन करना ज़रूरी होता है। लोगों से काम करवाना होता है कि हर चीज़ को असाइन करना होता है, ये काम इसको करना है, ए को करना है, ये काम बी को करना है, ये सी को करना है। तो इस चीज़ के लिए मैनेजमेंट एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो मैनेजमेंट एक ऐसी आर्ट है जो उन सब लोगों से ये सब काम करवाती है कि वो अच्छे से उस काम को करे, ये चीज़, इस चीज़ को इंश्योर करती है मैनेजमेंट। ठीक है, तो आगे देखते हैं। It is an art of creating an environment in which people can perform towards attainment of group goals. ये एक ऐसी आर्ट है जो एक ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट करती है जिसके अंदर लोग एक कॉमन ऑब्जेक्टिव के लिए, एक कॉमन लक्ष्य के लिए, उद्देश्य के लिए एक मिलकर साथ में काम करते हैं। ठीक है, तो उनसे काम करवाना साथ में। तो अब डिस्कस करते हैं लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट। मैनेजमेंट के कौन कौन से लेवल हैं? तो इसके तीन लेवल है, top management, middle management, lower management. ठीक है, तो टॉप मैनेजमेंट में आता है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। इसमें वो सब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स बड़े बड़े लोग आते हैं जो मेन प्लानिंग करते हैं किसी चीज़ के लिए। एक विज़न होता है, एक विज़न देखते हैं, कंपनी को बनाते हैं, उसके बेसिस पे बाकी सब मैनेजमेंट को वो फॉलो करना होता है, मिडल मैनेजमेंट को और लोअर लोअर मैनेजमेंट को। ठीक है, लोअर मैनेजमेंट मिडल मैनेजमेंट को रिपोर्ट करती है, ऐसे फिर मिडल मैनेजमेंट टॉप मैनेजमेंट को रिपोर्ट करता है। ठीक है, रिपोर्ट करता है का मतलब ये है कि इन सबको काम असाइन होता है। टॉप मैनेजमेंट मिडल मैनेजमेंट को काम असाइन करेगी और मिडल मैनेजमेंट लोअर मैनेजमेंट को असाइन करेगी। तो वो क्रॉस चेक करना इनका काम होता है कि टॉप मैनेजमेंट ने जो इनको काम दिया वो हो जाना चाहिए। ये काम अब मिडल मैनेजमेंट ने आगे ट्रांसफ़र किया तो ये इनके ऊपर चेक रखेगी, इनको मोटिवेट करेगी वो सब काम करने के लिए। ठीक है, तो हम डिस्कस कर रहे थे टॉप मैनेजमेंट में आता है board of directors, managing director, general manager. ठीक है, अब देखते हैं मिडल मैनेजमेंट में आता है branch manager, production manager, marketing manager, finance manager, personnel manager. तो मिडल मैनेजमेंट में ये सब मैनेजर्स आते हैं। एक ब्रांच मैनेजर, जैसे एक कंपनी की बहुत सारी अलग अलग ब्रांच होती है, तो एक ब्रांच का जो मैनेजर होगा वो इस मिडल मैनेजमेंट में आएगा। ठीक है, और उसके ऐसे ही अलग अलग सेगमेंट होते हैं, जैसे प्रोडक्शन से रिलेटेड एक अलग सेगमेंट होता है, डिपार्टमेंट होता है पूरा, तो उसका मैनेजर अलग होता है। मार्केटिंग डिपार्टमेंट अलग होता है, तो ऐसे ही उसका मैनेजर भी अलग होता है, फाइनेंस का, और ऐसे ही पर्सनल यानी कि ये स्टाफ मैनेजमेंट जो एचआर डिपार्टमेंट होता है, ह्यूमन रिसोर्स, जो कि हायरिंग एंड ऑल वो सब करते हैं, ठीक है। ओके, तो अब देखते हैं लोअर मैनेजमेंट। लोअर मैनेजमेंट ये सबसे लोअर में आती है। इसमें foreman, office superintendents and supervisors, departmental heads, ये सब आते हैं, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं functions of top management. Top management के क्या क्या फंक्शंस हैं। तो फर्स्ट है गोल्स एंड पॉलिसीज। जैसे कि हम लोगों ने डिस्कस किया कि इनका काम होता है गोल्स बनाना और पॉलिसीज बनाना, यानी एक ये विजन देखते हैं कोई बड़ी चीज़ को अचीव करने के लिए, फिर उसको छोटे छोटे गोल्स में कन्वर्ट कर देते हैं, ठीक है। और उससे रिलेटेड कंपनी की पॉलिसीज़ भी बनाते हैं, जैसे कि बहुत बहुत ज़्यादा पॉलिसीज़ डिपेंड करती है कंपनी के अकॉर्डिंग, अलग अलग कंपनीज में अलग अलग पॉलिसीज़ होती है। तो बहुत ज़्यादा पॉलिसीज़, स्ट्रिक्ट पॉलिसीज़ भी सही नहीं रहती हैं। जैसे कि टाइमिंग की पॉलिसी हो सकती है कि टाइम क्या रख आना है, जैसे जो भी लोग आते हैं कंपनी में तो उनको किस टाइम पे आना है, इस तरह की पॉलिसीज़ हो गई, ठीक है। और हरासमेंट नहीं होनी चाहिए कंपनी में, ये सब चीज़ें। और सेकंड है फिर प्लानिंग एंड कोऑर्डिनेशन। तो ये प्लानिंग का काम करते हैं, एक इन्होंने गोल सेट कर दिया, उसकी प्लानिंग कर दी कि वो कैसे कैसे करवाना है, ठीक है, तो वो इनका काम है। और कोऑर्डिनेटिंग, फिर ये अपना लोअर मैनेजमेंट से कोऑर्डिनेट करते हैं इसके लिए, ठीक है, मिडिल मैनेजमेंट से, sorry. It appoints the executive for middle level. तो मिडिल लेवल जो मैनेजमेंट होती है, जो थर्ड लेवल की मैनेज सॉरी सेकंड लेवल की मैनेजमेंट होती है, इसके लिए ये क्या करते हैं, एग्जीक्यूटिव अपॉइंट करते हैं, ठीक है, जो उनके मेन जो डायरेक्टर होंगे, जो मैनेजर होंगे, उसको अपॉइंट करेंगे, ठीक है। Responsible towards the share holders for the performance of the enterprise. तो गाइस जैसे कोई भी कंपनी अगर वो पब्लिक कंपनी है, अगर वो लिस्टेड कंपनी है, उन्होंने शेयर इशू किए हुए हैं, तो उस केस में जो शेयर होल्डर्स होते हैं, शेयर होल्डर्स जैसे इसमें इंटरेस्टेड होते हैं कि कंपनी में क्या चल रहा है, प्रॉफिट क्या है, अभी आगे की प्लानिंग क्या है, वो सब चीज़ें। तो जो जो लोग भी कंपनी में इंटरेस्टेड होते हैं उनको बोला जाता है स्टेक होल्डर्स। तो स्टेक होल्डर्स में से एक होते हैं शेयर होल्डर्स, वो भी एक तरह के स्टेक होल्डर होते हैं, ठीक है। तो responsible towards share holder for performance of enterprise, ठीक है। तो परफॉर्मेंस उनको बतानी होती है, बोर्ड मीटिंग होती है, जैसे कि एनुअल जनरल मीटिंग भी होती है, तो उसमें एजीएम में भी कुछ चीज़ें डिस्कस होती हैं कि उनके प्लान्स क्या हैं। तो इस सब के लिए टॉप मैनेजमेंट रिस्पॉन्सिबल होती है, ओके।
चलो आगे देखते हैं। Functions of मिडल मैनेजमेंट, जो मिडल लेवल की मैनेजमेंट होती है उसके क्या क्या फंक्शंस हैं वो देख लेते हैं। इसमें कौन कौन आते हैं, branch managers and departmental managers, हाँ ये सब आते हैं। ऑर्गेनाइजेशनल एंड डायरेक्शनल फंक्शंस, तो इनके जो फंक्शन होते हैं वो ऑर्गेनाइज करने के होते हैं। जैसे असाइन कर दिया किसी को काम कि उसने ये काम करना है, ऐसे ऑर्गेनाइज करना उसको प्रॉपर वे में, और डायरेक्शन देनी कि किस तरह से उसको करना है, ठीक है। Explain policies from top level management to lower level, जैसे कि हमने डिस्कस ही किया है कि टॉप लेवल से इनको आ, मिलेंगे ऑर्डर, जो पॉलिसीज बनेंगी वो सब चीज़ मिलेगी इनको, और ये आगे फिर लोअर मैनेजमेंट से वो सब चीज़ें करवाएंगे, ठीक है। जो भी असाइनमेंट मिलेगा, जो भी गोल होगा उसको छोटे छोटे टुकड़ों में डिस्ट्रीब्यूट करके वो डिवाइड करके उनसे करवाएंगे लोअर लेवल मैनेजमेंट से, ठीक है। Participate in employment and training of lower level management, तो क्योंकि ये मिडिल मैनेजमेंट है लोअर मैनेजमेंट के जस्ट ऊपर, तो ये उनकी जो एम्प्लॉयमेंट है यानी कि उनका जो हायरिंग वगैरह वो सब देखते हैं, और उनकी ट्रेनिंग हो गई, वो सब चीज़ें ये डिस्कस करते हैं, ठीक है। Functions of lower management, तो लोअर मैनेजमेंट के क्या फंक्शन है, it consist of supervisors, foreman, section officers and superintendent, तो ये सब इसमें आते हैं लोअर मैनेजमेंट में। Assigning of jobs and task to various workers, अब जो लोअर मैनेजमेंट है वो क्या करती है, वो एक बिल्कुल अब छोटे लेवल पे हम आ गए हैं। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ से ऊपर से कोई चीज़ स्टार्ट हुई, कोई ऑर्डर्स आए, ठीक है, जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं, बीओडी जो होते हैं कंपनी के, फर्स्ट लेवल मैनेजमेंट है, तो वहाँ से ऑर्डर्स स्टार्ट हुए, ठीक है, इनिशिएट हुए। उसके बाद वो नीचे आए यानी मिडल मैनेजमेंट के पास, फिर मिडल मैनेजमेंट ने वो दिए लोअर मैनेजमेंट को कि ये सब आपको करवाना है। अब जो है लोअर मैनेजमेंट एक्चुअल में जो फील्ड पे काम होता है वो उसको देखेगी, ठीक है। तो जो वर्कर्स हैं, बिल्कुल एग्जीक्यूशन की बात आ रही है यहाँ पे, बिल्कुल छोटे लेवल पे जो काम स्टार्ट हो रखा है, जो काम चल रहा है, तो उसका एग्जीक्यूशन करवाना एक्यूरेटली, मतलब जो डे टू डे एक्टिविटीज़ होती हैं वो सब करवाना, वो लोअर मैनेजमेंट का काम है, ठीक है। Responsible responsible for the quality as well as quantity of production, तो जो भी काम हो रहा है, जो प्रोडक्शन हो रहा है, तो उसकी क्वालिटी के लिए प्लस में क्वांटिटी के लिए, उन दोनों के लिए ये रिस्पॉन्सिबल है। यानी कि अब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने कुछ काम बोला कि ये काम आपको करवाना है मिडिल मैनेजमेंट को, ठीक है, मिडिल लेवल मैनेजमेंट को बोल दिया, फिर उसने लोअर लेवल मैनेजमेंट को बोल दिया।
अब लोअर लेवल मैनेजमेंट का काम है कि उसको अच्छे से करवाना, अच्छे से मतलब कि उसकी क्वालिटी भी मेंटेन्ड हो और ऐसा ना हो कि क्वालिटी के चक्कर में क्वांटिटी को कॉम्प्रोमाइज़ हो जाए, तो उसकी क्वांटिटी भी सफिशिएंट हो, जितनी रिक्वायरमेंट है, जितनी डिमांड है, उसके अकॉर्डिंग क्वांटिटी भी होनी चाहिए और क्वालिटी भी प्रोडक्ट की अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। और they help to solve the grievance of the workers. Lower level management क्या करती है, क्योंकि ये वर्कर से डायरेक्टली जॉइंट रहती है, उनसे इनकी जो इंटरेक्शन वगैरह रहती है, तो ये उनकी ग्रीवेंसेस यानी कि उनकी जो कंप्लेंट्स हैं, जो शिकायत वगैरह है, उनको भी ऊपर मैनेजमेंट को बताती है, ठीक है, और उसको सॉल्व करवाती है। They arrange necessary materials, machines, tool etcetera for getting the things done. तो जो ग्राउंड लेवल पे मतलब ये लोग काम करते हैं, जो भी रिक्वायरमेंट होती है वो सब ये पूरा करते हैं ग्राउंड लेवल के लिए, मशीन्स हो गई, टूल्स हो गई एटसेट्रा। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। इस वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।